हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel certain study material में। और देखिए आज हम बात करेंगे Urise पोर्टल जो प्रॉब्लम है, ठीक है, जो भी कंपटीशन का आपका प्रॉब्लम है, आ, लिंक नहीं आई है, ठीक है, ओपन नहीं हो रहा है, सारा कुछ बताएंगे। और इसके साथ ही जानेंगे आंसर की जो स्टूडेंट क्विज कंपटीशन में भाग ले चुके हैं और जो जिन्होंने दे चुका है ये कंपटीशन, तो उसका जो आंसर की है उसके बारे में जानेंगे। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले ये जान लीजिए क्विज कंपटीशन आंसर की ये जो आज के वीडियो में आप लोग को मिल जाएगी। और जल्दी से ये कर लें, देखिए मतलब चेक करें कि आपको मिल सकता है स्मार्टफोन फ़ोन या टैबलेट की नहीं मिल सकता है, ठीक है। आ, मतलब आपको ये जो आंसर की मिलेगी इसके हिसाब से भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो देखिए चलते हैं सीधा जो आंसर की है और जो आपका डाउट है, जो प्रॉब्लम आ रही है आंसर की आप लोग को इस अभी पहले इससे पहले एक चीज़ बता दें कि देखिए जो आपकी प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, Urise जो प्रॉब्लम आ रही है कि मतलब जब आप जा रहे हैं Urise पर और यहाँ पर उसके बाद आप क्या कर रहे हैं, सिलेक्ट कंटेस्ट टाइप में जब आप क्लिक कर रहे हैं तो आप जब क्विज पर अगर आप क्या करते हैं क्विज कंपटीशन में भाग लेते हैं तो क्विज यानी प्रश्नोत्तरी पर जब आप टिक करते हैं, ठीक है, जो सर्किल टाइप का बना होता है, तो उसके बाद देखिए आपका कोई भी लिंक इशू नहीं हो रहा है, ठीक, मतलब लिंक आपका नहीं आ रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्योंकि BTUP थोड़ा आ, मतलब ढीला बोर्ड है, ठीक है, तो देखिए कुछ भी अपडेट हो सकता है। तो देखिए अगर यहाँ पर 20 से 22 तक कहा गया था कि मतलब कंपटीशन में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं किसी किसी भी दो में, ठीक है। तो देखिए आपको क्या करना है, आपको आठ बजे तक, आठ बजे तक आपको क्या करना है, आठ पी एम तक आपको पाँच या छः मिनट के एवरेज में आपको चेकआउट करना है। अगर आठ बजे तक नहीं आता है तो हो सकता है आगे कुछ अपडेट करे, अगर नहीं करता है ये भी जान लीजिए आज का ही आपका मौका है, अपडेट करेगा तो ठीक है, नहीं तो आज क्या कर लेंगे आप लोग जो अभी तक मतलब किसी भी कंपटीशन में भाग नहीं लिए वो क्या करेंगे, वो अपना दो चीज़ कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। एक लोगो वाला, देखिए एक लोगो वाला और एक दूसरा क्या था, पोस्टर वाला, ठीक है, उसे आप लोग दोनों में, इन दोनों में ज़रूर पार्टिसिपेट कर लीजिएगा, ठीक है। तो अब देखिए हम चलते हैं यहाँ पर सीधा जो आंसर की है। तो देखिए सबसे पहला जो क्वेश्चन, तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि देखिए 2021 से पूर्व किस वर्ष में भारत में कोई भी अन्य राष्ट्र का मुखिया गणतंत्र दिवस पर नहीं आया है। मतलब क्या कह रहा है, देखिए जिस आ, मतलब 2021 से पूर्व यानी देखिए 2000 जो 21 है ये गणतंत्र दिवस मनाया गया था बहत्तरवां, ठीक है, 72 मनाया गया था जो गणतंत्र दिवस था रिपब्लिक डे। उसके बाद देखिए इसमें कोई भी गेस्ट नहीं आया था, ठीक है, अपने भारत में कोई भी गेस्ट नहीं आया था। तो कह रहा है कि 2021 से पहले भी किस वर्ष मतलब किस वर्ष में कोई भी मुखिया नहीं आया था, कोई भी गेस्ट या अतिथि नहीं आया था। तो देखिए सन उन्नीस सौ तिरपन, इसके अलावा क्योंकि 2021 में भी कोई नहीं आया, सन उन्नीस सौ तिरपन और सन उन्नीस सौ चौवन, ठीक है, और सन उन्नीस सौ इन तीनों में ही कोई भी गेस्ट नहीं आया हुआ है, ये भी याद रखेंगे इसके साथ, ठीक है, ताकि आप लोग इसको भी समझ सकें। तो देखिए इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका मैच कर रहा है, तो देखिए सन उन्नीस आपका मैच कर रहा है, यानी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो option C is the right option. अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीस, देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि जो पीस है, यहाँ पर देखिए अगर किसी कोड में देखिए एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंतीस को पीस लिखा जाता है तो इस कोड को क्या लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये आपका क्या है, ये आपका एक अकाउंटिंग सीरीज़ है, ये आपका क्या है, एक अल्फ़ाबेट सीरीज़ है। तो किस प्रकार से, जिस प्रकार से इसको ये लिखा जा रहा है उसी प्रकार से इसको क्या लिखा जा सकता है, अल्फ़ाबेट सीरीज़ में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों को क्या करना है, तो देखिए यहाँ पर जो P है, P अगर हम बात करें, देखिए ए, जो आपकी ए ए बी सी डी होती है, ठीक है, तो यहाँ पर P का जो डिजिट होता है, P को 16, मतलब देखिए टोटल 26 होते हैं, ठीक है, 26 नंबर होते हैं ए बी सी डी में। उसके बाद देखिए यहाँ पर ये जो P number होता है ना, P हमारा क्या होता है, सोलहवें नंबर का होता है, तो यहाँ पर देखिए 16 लिखा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर एक चीज़ और जांचेंगे, अभी देखिए पहले इसको बता देते हैं, ई क्या है, ई पाँचवें नंबर पर आता है तो पाँच लिख दिया। उसके बाद ए क्या है, एक फर्स्ट नंबर पर आता है, एक, ठीक है, सी तीसरे नंबर पर आता है, तीन लिख दिया, और ई हमारा पाँचवें नंबर पर आता है। तो देखिए फाइनली यही लिखा हुआ है एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंतीस। अब इसको भी इसी प्रकार से आपको लिखना है, लेकिन एक यहाँ पर एक डाउट आपका है। देखिए यहाँ पर क्या डाउट है कि ये जो है ये आपका इवन है, इवन नंबर है, और ये क्या है, मतलब तीन तीन छः है, ठीक है। यहाँ पर देखिए तीन तीन छः एक सात, तो यहाँ पर कोई भी पेयर नहीं बन रहा है, तो पेयर नहीं बन रहा है तो आपको क्या करना है, ओनली फॉर यहाँ पर दोनों को मतलब पेयर बना देना है और इसको अकेला छोड़ देना है, ठीक है। तो देखिए बारह जो है, बारह को हम एल लिखते हैं, और जो पंद्रह है, पंद्रह को क्या लिखते हैं, तो पंद्रह को देखिए ओ लिखते हैं, ठीक है। और जो बाईस है इसको क्या लिखते हैं, वी लिखते हैं, ठीक है। और जो ई है इसको तो हमने बता ही दिया है आप लोगों को कि पाँच लिखते हैं, तो देखिए लव हो गया, ठीक है। यानी फाइनली आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन हमारा B is the right option. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर देखिए थर्ड, जितने क्वेश्चन मिले थे हम उतने का आंसर आप लोगों को क्लियर कर देते हैं ताकि आपका कोई भी डाउट ना रह जाए। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस, देखिए यहाँ पर लिखा है गणतंत्र दिवस की परेड दिल्ली में, ठीक है, यानी दिल्ली जो है कहाँ से शुरू होती है, यानी जो परेड है, ठीक है, जो परेड है वो कहाँ से शुरू होती है, दिल्ली की बात कर रहा है, ठीक है, दिल्ली, ठीक है। यहाँ पर देखिए दिल्ली की बात कर रहा है, तो दिल्ली में जो परेड होती है वो देखिए विजय चौक से शुरू होती है, यानी option B is the right option, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो क्वेश्चन नंबर देखिए ये क्वेश्चन नंबर फोर है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो फोर है इसमें देखिए क्या कहा जा रहा है कि ओजोन लेयर यानी ओजोन परत, ठीक है, इसे ओ थ्री से भी डिनोट करते हैं। तो देखिए ओजोन लेयर देखिए हमारी सुरक्षा करती है, तो सेफ्टी किस प्रकार से करती है, तो देखिए जो ओजोन लेयर होती है ना वो अल्ट्रावायलेट रेस से प्रोटेक्ट मतलब एकदम सेफ्टी करती है, ठीक है। तो यहाँ पर अल्ट्रावायलेट रेस कहाँ है देखिए, तो देखिए ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अल्ट्रावायलेट रेस यानी पराबैंगनी, देखिए पराबैंगनी किरण, ठीक है, पराबैंगनी किरण से क्या करती है, ये प्रोटेक्ट करती है। यानी देखिए बहुत ही ये जो रेस होती है ना अल्ट्रावायलेट रेस, ये बहुत ही खतरनाक रेस, रेस होती है, ठीक है, किरण होती है। तो आपको याद रखना है अल्ट्रावायलेट रेस जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन हमारा क्या है, कह रहा है यहाँ पर देखिए the maximum numerical value of Poisson ratio, यानी जो पॉइसन अनुपात है, पॉइसन अनुपात उसका अधिकतम सांख्यिक मान क्या है। यहाँ पर देखिए मान लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर मान है। तो इसका जो अधिकतम मैक्सिमम अगर हम वैल्यू की कहें, ठीक है, तो मैक्सिमम वैल्यू जो होती है ये कितनी होती है, ये 0.5 होती है या 0 भी लगा सकते हैं, कोई डिफेक्ट नहीं पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा कौन सा मिल रहा है, तो ऑप्शन देखिए हमारा सी मिल रहा है, ठीक है। तो option C is the right option. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन है ये, ठीक है, यहाँ पर देखिए इसको थोड़ा देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यहाँ पर देखिए टेकोमीटर, ठीक है, टेकोमीटर के लिए योज्य और गुणक स्थिरांक स्थिरांक होता है, ठीक है, जो यानी योज्य जो होता है और जो गुणक एक कांस्टेंट होता है, ये क्या, इसका मान कितना होता है, ये कितना होता है। तो देखिए इसका जो मान होता है, वैल्यू जो होती है ये होती है ज़ीरो और सौ, ठीक है, याद रखेंगे जो योज्य है इसकी ज़ीरो होती है और जो गुणक स्थिरांक है ये हमारा सौ होता है, ठीक है, समझ गए। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन इसी प्रकार से देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिए क्वेश्चन जो है कह रहा है कि अम्ल के साथ धातु की प्रतिक्रिया होने पर, ठीक है, रिएक्शन होने पर मुक्त होने वाली गैस, मतलब कौन सी गैस है कि जब अम्ल के साथ वह क्रिया करती है तो हमारा मतलब कौन सी गैस रिलीज होती है। तो यहाँ पर देखिए अगर हम बात करें अम्ल की तो अम्ल हमारा H plus होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर अगर हम कह, कह, देखिए कहें कि एच टू, ठीक है, तो इसको जब हम क्या करेंगे, इसको तोड़ेंगे तो देखिए एच टू और प्लस ओ हो जाएगा, ठीक है। यानी अगर हम कहें तो हमारा एक प्रकार से देखिए नवजात ऑक्सीजन या कह सकते हैं कि हमारा ऑक्सीजन रिलीज होती है और हमारा कार्बन डाइऑक्साइड भी रिलीज होती है, यानी ऑप्शन हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ओ टू जो होती है वो रिलीज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर देखिए, यहाँ पर नंबर देखिए, यहाँ पर दाहिने से इंग्लिश अल्फ़ाबेट में दसवीं पर कौन सा लेटर आता है? दाहिने से की बात कर रहा है, ठीक है, यहाँ पर देखिए ए है, मान लीजिए बी है, सी है, डी है, डैश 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 डैश, यहाँ पर जेड है। तो यहाँ से इस तरफ से काउंटिंग करें तो दसवां कौन सा नंबर, मतलब दसवें नंबर पर कौन सा अल्फ़ाबेट होता है ये कह रहा है, ठीक है। तो देखिए दसवें पर जो अगर हम बात करें तो दसवें पर क्या होता है, तो दसवें पर क्यू होता है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, समझ गए आप लोग। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर देखिए ए भी रिपब्लिक डे से रिलेटेड क्वेश्चन है ये। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या कह रहा है, 26 जनवरी 2020 को गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि थे, यानी 26 जनवरी 2020 को कौन थे चीफ चीफ गेस्ट जो थे वो कौन थे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो चीफ गेस्ट थे वो थे जॉयर बोल्सोनारो, ठीक है। यहाँ पर देखिए प्रेसिडेंट जो प्रेसिडेंट थे जॉयर बोल्सोनारो थे, तो ये हैं, ये आंसर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पर एक चीज़ और जान लीजिए, ऊपर आप लोग को 2021 जो था उसमें कोई भी गेस्ट नहीं आए हुए थे। और इसमें एक चीज़ और जान लीजिए, कोरोना के कारण नहीं आए हुए थे, बल्कि बुलाया गया था, मतलब गेस्ट चुना गया था किसे, तो देखिए बोरिस जॉनसन को, ठीक है। बट यहाँ पर कोरोना के कारण कोई भी नहीं आया था। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए ये क्वेश्चन हो गया है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो देखिए ये एक सीरीज का क्वेश्चन है। तो देखिए क्वेश्चन जो है क्या कह रहा है, कह रहा है अगला संख्या ज्ञात करें 40। ये देखिए ये हमारा क्या है 40, तीस, बाईस, सोलह, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम इसमें देखिए कि क्या डिफरेंस हो रहा है, तो देखिए 40 से अगर हम 30, यहाँ पर देखिए अगर हम यहाँ पर लिख दें इसे, तो देखिए 40 से अगर हम इसके इसमें डिफरेंस करें तो ये हमारा 10 हो रहा है, ठीक है, 10 का डिफरेंस घट रहा है, ठीक है। उसके यहाँ पर इससे करें तो 8 घट रहा है, इसको अगर घटाएंगे तो कितना घट रहा है, 6 घट रहा है। तो आप देखिए आठ दस यानी दो दो का इसमें आ, मतलब डिफरेंस आ रहा है। तो यहाँ पर भी दो का डिफरेंस आएगा, दस हुआ, दो कम हुआ, आठ हुआ, दो कम हुआ, छः हुआ, दो कम होगा, चार हो जाएगा। यानी सोलह में से चार जाएगा तो सोलह में से चार जाएगा तो बारह बचेगा, ठीक है। यानी ऑप्शन कौन सा मैच हो रहा है, option B is the right option, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है चिनाई, ठीक है। चिनाई के मसाले में इनमें क्या नहीं मिला होता है, तो देखिए क्या नहीं मिला होता है चिनाई का जो मसाला होता है, तो देखिए जो देखिए यहाँ पर सीमेंट होता है ये भी मिला होता है मिक्सचर के फॉर्म में, और जो प्लास्टर होता है भी मिला होता है, और सैंड भी मिली होती है, बट ये जो है कंक्रीट ये नहीं मिला होता है, ठीक है। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए क्वेश्चन जो है, देखिए यहाँ पर कह रहा है कि central institute of classical Tamil किस शहर में मतलब सिचुएटेड है, ठीक है, स्थित है। तो देखिए ये हमारा जो है ये चेन्नई में स्थित है, यानी ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, चेन्नई, ठीक है। तो ये चेन्नई में स्थित है, सिचुएटेड है, तो समझ जाए, इसको याद रखें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखिए ये जो है ये तो आपका एकेडमिक लेवल का है, तो इसे आप लोग कर लेंगे। देखिए क्या है, इक्वेशन फर्स्ट दी हुई है, इक्वेशन सेकंड दी हुई है और इक्वेशन थर्ड दी हुई है। इसे आप क्या कर सकते हैं, मैट्रिक्स, मैट्रिक्स वाले फॉर्म में कन्वर्ट करके भी आवी विधि से जो करते हैं इससे भी सॉल्व कर सकते हैं, एक्स वाई जेड की वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है। और देखिए एक चीज़ और कमेंट बॉक्स में आप लोग ज़रूर बताएंगे कि जो लोग क्विज़ दे चुके हैं, ठीक है, जो स्टूडेंट क्विज़ दे चुके हैं वो देखिए कमेंट बॉक्स में यस लिख देंगे, ठीक है, और जो क्विज़ नहीं दिए हैं वो नो लिख देंगे, ठीक है, कमेंट बॉक्स में, तभी हमें पता चल पाएगा कि कितने लोग दे चुके हैं। अब देखिए यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन जो यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, कह रहा है कि एक कागज़ की मोटाई 0.0015 सेंटीमीटर है, तो कह रहा है इस माप में सार्थक अंकों की संख्या यानी सिग्निफिकेंट फिगर, ठीक है, सिग्निफिकेंट फिगर कितना होगा। तो देखिए यहाँ पर, देखिए यहाँ पर राइट साइड से देखिए तो जीरो की कोई मान्य नहीं होगा, ये इनका ये कोई भी एग्जिस्टेंस नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए डिजिट कितनी बन रही है, तो यहाँ पर एक और दो यानी दो आंसर करेक्ट हो जाएगा, यानी ऑप्शन हमारा बी राइट हो जाएगा, ठीक है। तो option A, sorry option A हमारा राइट हो जाएगा दो। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है, एक शंकु की ऊंचाई 21 सेंटीमीटर है और उसकी तिर्यक, यहाँ पर देखिए तिर्यक है, ऊंचाई 28 सेंटीमीटर है, शंकु का आयतन ज्ञात करना है, ठीक है। तो शंकु का आयतन आप लोग जानते ही हैं कि ठीक है क्या होता है, one by three pi r square h. तो अब देखिए यहाँ पर आपको एच की वैल्यू ये दी हुई है और ये जो है ये तिर्यक ऊंचाई दी हुई है, यानी कि क्या करेंगे आप, देखिए आप फार्मूला लगाएं, आप टेंथ में पढ़े होंगे कि जो तिर्यक ऊंचाई होती है, ठीक है, उसका फार्मूला क्या होता है, तो देखिए तो देखिए क्या होता है, L square equal to R square plus H square, ठीक है। तो ये जब स्क्वायर हटेगा तो यहाँ पर रूट लग जाएगा, यहाँ से आप निकाल लेंगे ये, और उसके बाद मतलब आर निकाल लेंगे, उसके बाद आप क्या करेंगे, ठीक है, उसके बाद इसी प्रकार से जब आप आर निकालेंगे, आर और एच, तो आप फार्मूले में रख देंगे जो वॉल्यूम होता है किसका, कोन का, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ कोन, तो आप यहाँ पर आंसर आपका मिल जाएगा, ठीक है। इसे आप लोग लगा लेंगे और बताएंगे कमेंट बॉक्स में कि कितना आंसर आया है, क्योंकि ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है। यहाँ पर देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि प्रथम दस प्राइम नंबरों का जो मीन होगा वो कितना होगा, ठीक है। एक चीज़ और जान लीजिए, हिंदी जब आपका, क्योंकि कभी-कभी हिंदी में प्रॉब्लम आ जाती है, मतलब हिंदी में सही से नहीं लिखा होता है, तो यहाँ पर आप इंग्लिश पढ़ लेंगे। मीडियन, मीडियन मतलब होता है माध्य, एक प्रकार से इसे एवरेज भी कह सकते हैं, मीन भी कह सकते हैं, ठीक है, एवरेज और मीन दोनों कह सकते हैं। तो देखिए माध्य कैसे निकालते हैं, तो देखिए 10 क्या कह रहा है, 10 प्राइम नंबर कह रहा है, इसका मीन निकालना है तो 2 3 5 7 11 13 17 और 19, उसके बाद 23, उसके बाद 29, ठीक है, मतलब 10 हो जाए तो उसके बाद आपको जोड़ देना है और डिवाइड कर देना है। यहाँ पर आप प्राइम नंबर लिख देंगे, सभी को जोड़ देंगे, ऐड कर देंगे और 10 से डिवाइड कर देंगे तो फाइनली आपका कितना आ जाएगा। देखिए जब आप जोड़ेंगे तो फाइनली आपका 120 आएगा, तो जब आप 10 से डिवाइड करेंगे तो फाइनली आपका 12 आंसर आ जाएगा, यानी ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इतना तो आप पढ़े हैं, ठीक है, कि प्राइम नंबर क्या होते हैं। तो यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन हमारा देखिए ये तो हो गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जो है वो कह रहा है किस कारण से रेगिस्तान में बादलों का संघनन नहीं होता है, ठीक है, यानी कंडेंसेशन नहीं होता है। तो देखिए यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, हाई टेम्परेचर के कारण बादलों का संघनन नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए जो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कह रहा है कि उत्तल वक्र के लिए वक्र का आदर्श रूप है। तो उत्तल वक्र, उत्तल किस प्रकार से बनता है आपका, इसी प्रकार से तो बनता है, ठीक है। तो ये क्या है, एक सर्कुलर टाइप का है। अब इसे ये मत बोल दीजिएगा पैराबोला, पैराबोला इस टाइप से होता है, ठीक है। ये क्या है, ये क्या है, सर्कुलर टाइप का है। तो यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सर्कुल, ठीक है, सर्किल, यानी ऑप्शन हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कौन सी अक्षांश इंडियन स्टैंडर्ड टाइम को निर्धारित करती है, रिप्रेजेंट करती है। तो देखिए जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम्स को निर्धारित करती है वो होती है 22 डिग्री और देखिए 30 ई, ठीक है। यानी अगर हम इसे कन्वर्ट करें तो इसे हम 22 पॉइंट, इसके देखिए इसको हम आधा भी लिख सकते हैं, नहीं पॉइंट फाइव ई, समझ गए। तो यानी ऑप्शन हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए क्वेश्चन है, कह रहा है रेड रिवर, देखिए रेड रिवर डेल्टा पाया जाता है, तो कहाँ पाया जाता है, तो देखिए the red river delta found in, ये कहाँ पाया जाता है, तो ये वियतनाम में पाया जाता है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो देखिए कह रहा है जैन धर्म से संबंधित जगह है, तो इसको काफ़ी स्टूडेंट ने गलत टिक लगा दिया होगा, तो कपिल वस्तु लिख दिया होगा, बट यहाँ पर आंसर जो होगा वो पाव हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रबर उत्पाद है, ठीक है, यानी rubber is a product of, किसका उत्पाद है, तो लैटेक्स का उत्पाद है रबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए कह रहा है कि अगर सॉबर को, देखिए सॉबर को आ, किसी कोड में ये लिख सकते हैं, ठीक है, R N A D Q, और तो इसे लोटस को किस, इसी मतलब उसे किस कोड में कैसे लिखेंगे, ठीक है, उसी कोड में। तो देखिए जब इसको इससे रिलेट रिलेशन है इसका, देखिए क्या सॉबर, जब इसका इससे रिलेशन है सॉबर का R N A D Q, ठीक है। तो देखिए क्या रिलेशन बन रहा है, एस के बाद क्या आता है, एस के बाद ए, मतलब सॉरी यहाँ पर देखिए आर के बाद क्या आता है, एस आता है, एन के बाद क्या आता है, ओ आता है, ए के बाद बी आता है, और डी के बाद ई आता है, क्यू के बाद आर आता है। यानी फाइनली अगर देखें तो देखिए ये जो है इसका क्या हो रहा है, इसका उल्टा मतलब एक प्रकार से आई एक ज़्यादा जा रहा है, ठीक है। तो यही अगर हम कहें तो देखिए ये जो हमारा होगा इसका ज़्यादा जाएगा, जो लोटस है देखिए जब इसका ये ज़्यादा जा रहा है जो दिया हुआ है, तो इसी प्रकार से इसका ज़्यादा जाना चाहिए। तो देखिए देखिए इसको इस प्रकार से भी कह सकते हैं कि इसमें से एक घटा दिया जाए या इसको एक जोड़ दिया जाए, ठीक है। अब देखिए इसी प्रकार से जब इससे एक घटाया जा रहा है तो इससे भी एक घटाया दिया जाए सब में। तो देखिए एल है तो जब एक घटाएंगे तो एल हमारा बारह होता है, ये हमारा ग्यारह आ जाएगा, के हमारा ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह होता है। उसके बाद देखिए ओ है तो यहाँ पर देखिए इसको तो यहाँ से भी समझ सकते हैं ओ है, और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ओ को क्या लिखा गया है, एन लिखा गया है। तो देखिए यहाँ पर भी एन लिखा गया है, ठीक है, यानी के वाला दो ही मिल रहा था और यहाँ पर फाइनली देखिए एक ही हमारा मिल रहा है के एन, ठीक है। यहाँ पर के दो मिल रहा था लेकिन वहाँ यहाँ पर देखिए एक एम यहाँ पर लगा हुआ है, तो ये हमारा आंसर रॉन्ग हो जाएगा, ऑप्शन हमारा ए ही करेक्ट हो जाएगा। क्योंकि देखिए पूरा अगर बताएं तो आपका टी है, तो जब इसको टी हमारा बीस होता है तो जब इसको आप घटाएंगे एक तो देखिए एस हो जाएगा यानी उन्नीस हो जाएगा। इसी प्रकार से यू क्या होता है, इक्कीस होता है, बीस हमारा एक घटाएंगे बीस हो जाएगा टी। और उसके बाद देखिए जब आर है यहाँ पर एक इससे घटाएंगे उन्नीस है, एस हमारा उन्नीस होता है, एक घटाएंगे तो हमारा आर हो जाएगा यानी अट्ठारह हो जाएगा। समझ गए आप लोग। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए ये तो बता चुके हैं। तो फाइनली देखिए जो यहाँ पर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो देखिए क्वेश्चन क्या है, कह रहा है कि किसी कोड में गरिमा को ये लिख सकते हैं तो टीना को ये ये लिखते हैं, और तो मैट मार्टिना को क्या लिखते लिखेंगे इस कोड में, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फाइनली इसी से सब कुछ काम हो जाएगा। गरिमा, तो देखिए इसको सात, ये जी क्या होता है, सात होता है, ए एक होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जी तो हमारा सात हो गया, लेकिन अब यहाँ पर देखिए प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पर जो देखिए ए है, यहाँ पर एक बढ़ा दिया गया है, यहाँ पर दो कर दिया गया है, समझ रहे हैं आप लोग। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा ये सारा कुछ क्वेश्चन में ये आपका आंसर रखा हुआ है। देखिए कैसे, तो देखिए यहाँ पर देखिए यहाँ पर कोई भी जी नहीं है लेकिन एम है, तो एम यहाँ पर देखिए एम को क्या लिखा गया है, तीन लिखा गया है। क्या लिखा गया है एम को, देखिए यहाँ पर देखिए छः यहाँ पर ये है और छः यहाँ पर भी है, ठीक है, सही है। तो देखिए यहाँ पर जो एम है इसको क्या लिखा गया, तीन लिखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम एम को तीन लिख देते हैं। उसके बाद देखिए ए है तो ए को क्या लिखा गया है, ए को दो लिखा गया है यहाँ पर भी और यहाँ पर भी ए को दो ही लिखा गया है, सभी जगह दो लिखा गया तो यहाँ पर हम दो लिख देते हैं। उसके बाद देखिए आर है तो आर को देखिए पाँच लिखा गया है तो पाँच लिख देते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए टी है तो टी को देखिए छः लिखा गया है, छः लिख देते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर आई है तो आई को देखिए चार लिखा गया है, चार लिख देते हैं। यहाँ पर देखिए उसके बाद क्या है, एन है तो एन को देखिए यहाँ पर आठ लिखा गया है, आठ लिख देते हैं। और फाइनली एक बचा हुआ है यहाँ पर दो जगह, यानी आंसर कौन सा मैच कर रहा है, तीन सौ पच्चीस चौंसठ बयासी। तो देखिए तीन सौ पच्चीस चौंसठ बयासी ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, ठीक है, आपके टेक्निकल से रिलेटेड भी है। तो देखिए कह रहा है कि कोयला, कोयले की ऊर्जा बदलती है, यानी जो कोयला है उसकी जो एनर्जी होती है वो किस फॉर्म में, किस एनर्जी में कन्वर्ट होती है। तो देखिए ये जो होती है ये थर्मल एनर्जी में कन्वर्ट होती है, यानी तापीय ऊर्जा में। तो option C is the right option. तो देखिए ये सारा कुछ जितने भी क्वेश्चन थे इसको हमने बता दिया है आप लोगों को विद आंसर। और तो देखिए इस, अगर कोई भी डाउट है आपका, ठीक है, तो उसे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।